हाँ जी, राम राम जी, क्या हाल चाल आपके? उम्मीद करता हूँ आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा। दोस्तों, hpsc ने pgt की भर्ती निकाल रखी है और 18 जुलाई लास्ट डेट है। ये भर्ती वैसे तो 2019 से निकलती आ रही है। पहले एचएसएससी ने निकाली थी, फिर ये hpsc के अंडर चली गई, फिर hpsc ने निकाली, फिर इस भर्ती को कैंसिल कर दिया, फिर दोबारा से निकाली hpsc ने, नया पैटर्न बता दिया कि इस पैटर्न के तहत ये भर्ती होगी। फिर उस पैटर्न को चैलेंज कर दिया गया कोर्ट में और फिर hpsc ने कहा कि इस भर्ती को हम वापस ले रहे हैं और इसका हम दोबारा से विज्ञापन निकालेंगे और युवाओं की जो डिमांड है उसको हम ध्यान में रखेंगे या कंसीडर करेंगे। लेकिन दोबारा फिर इस भर्ती का विज्ञापन निकाला गया, लेकिन सेम उसी पैटर्न पर निकाल दिया जिस पैटर्न को कोर्ट में चैलेंज किया था। दोबारा से युवाओं ने फिर कोर्ट में केस डाला और ये कहा कि ये तो कोर्ट की अवमानना है। जब यहाँ पे कहा गया था कि हम दोबारा से विज्ञापन निकालेंगे और युवाओं ने जो Court Case किया है, जो दलील दी है, उनको हम कंसीडर करेंगे, लेकिन दोबारा से तो कोई बदलाव नहीं हुआ, सेम उसी पैटर्न पर ये पेपर लेने की बात कर रहे हैं एडवर्टाइजमेंट में। तो ये केस डाला था और कल इसकी सुनवाई थी, तो कल कोर्ट ने इसको जो केस को है खारिज कर दिया है, याचिका को खारिज कर दिया है। तो अब जो पैटर्न H S H P S C ने दिया है ना, उसी पैटर्न पर आपको तैयारी करनी होगी। और चैलेंज इस तरीके से किया है कि सब्जेक्टिव पेपर क्यों ले रहे हैं, क्योंकि जब एचएसएससी ने भर्ती निकाली थी 2019 में, तो हरियाणा के सभी युवा उसी पुराने पैटर्न पर ही तैयारी कर रहे थे और एकदम से hpsc ने पैटर्न चेंज कर दिया। तो यहाँ पर यही दलील थी कि आपको ये भर्ती पुराने पैटर्न पर करनी चाहिए। तो hpsc अब इस मूड में नहीं है, वो नए पैटर्न के ऊपर ही, जो पैटर्न hpsc ने एडवर्टाइजमेंट में लिखा है उसी पैटर्न के ऊपर भर्ती कराने के मूड में है। ठीक है, तो अब आपको पहला पेपर तो आपका ऑब्जेक्टिव रहने वाला है, जिसमें 20% कॉमन है और बाकी शायद 80% आपका सब्जेक्ट रिलेटेड है। उसके बाद में आपका सब्जेक्टिव पेपर होगा जो कि लिखने वाला होगा। उसके बाद में आपका इंटरव्यू होगा दोस्तों। ठीक है, ये पैटर्न रहने वाला है। अब युवाओं की एक और डिमांड है कि यहाँ पे मैं भी इस बात से सहमत हूँ कि ये जो सब्जेक्टिव पेपर लेंगे ये लेंथी उत्तर लिखने वाले प्रश्न होंगे या फिर छोटे लिखने वाले प्रश्न उत्तर होंगे। hpsc को ये चीज़ क्लियर करनी चाहिए। तो hpsc कह रहा है कि मैं इस चीज़ को बता दूंगा ड्यू कोर्स में, इन ड्यू कोर्स में। तो देखते हैं कब बताता है। यदि सही समय पर बता दिया जाए तो बहुत अच्छी बात होती है। और बस और क्या। तो जितने भी युवा है अब उनको नए पैटर्न के अकॉर्डिंग ही तैयारी करनी पड़ेगी और नए पैटर्न के अकॉर्डिंग जो 20% का कॉमन सेक्शन है और दोस्तों जो आपका सब्जेक्ट रिलेटेड है, कुछ सब्जेक्ट के ऊपर हम काम करने वाले हैं, तो आप ktdt ऐप से जुड़ सकते हैं या आप अपनी जो इंक्वायरी है वो हमें डाल सकते हैं ताकि आपके सब्जेक्ट के ऊपर भी काम किया जा सके बेहतरीन टीम के साथ, बेहतरीन कंटेंट के साथ। मेरा व्हाट्सअप नंबर है सत्तर पंद्रह चौबीस चौंतीस इक्यानवे। नए पैटर्न के ऊपर ही अब आपको तैयारी करनी पड़ेगी। धन्यवाद दोस्तों।